Hey guys welcome to my YouTube channel मैं प्रियंका सिंह। तो गाइस आज की वीडियो रिक्वेस्टेड वीडियो है। मेरे को कुछ लोगों ने कमेंट करके बोला है कि दी हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा तिल हो गए हैं और इंस्टाग्राम पे भी मेरे को यही मैसेज आ रहे हैं कि दी हमारे फेस पे ना बहुत ज़्यादा तिल हैं, उन्हें नेचुरली तरीके से हम लोग कैसे रिमूव कर सकते हैं। तो गाइज़ मैं आपको बता दूँ कि हमारे फेस पे जब एक दो तिल होता है तो वो हमारी सुंदरता को बहुत ज़्यादा बढ़ा देता है और वहीं अगर वही तिल हमारे फेस पे बहुत ज़्यादा हो जाते हैं तो हमारी सुंदरता को वो ख़राब कर देते हैं। तो चलिए मैं बताऊंगी कि नेचुरल तरीके से हम अपने फेस पे से जो तिल हैं उन्हें कैसे हटा सकते हैं बिना किसी नुकसान के, बिना किसी कॉस्मेटिक के। तो जी हाँ गाइज़, हम नेचुरल तरीके से भी अपने फेस पे से तिल को हटा सकते हैं। ये बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, बस इसके लिए आपको दो तीन दिन थोड़ी सी मेहनत करनी होगी और आपके जो तिल हैं वो हट जाएंगे। तो गाइज़ इसके लिए मैं आपको तीन टिप्स यहाँ पे बताने वाली हूँ, उनमें से आप कोई भी एक लगा के अपने तिल को हटा सकते हैं। आपको तीनों रेमेडी मतलब अपने तिल पे नहीं लगानी है, तीन में से कोई एक आप अपने फेस पे लगाएं और आपका जो तिल है वो हट जाएगा। सो चलिए गाइज़ मैं वीडियो यहाँ पे शुरू करती हूँ और बताती हूँ आपको वो तीन टिप्स कौन-कौन से वो टिप्स हैं। गाइज़ आगे बढ़ने से पहले मैं आपसे बता देना चाहती हूँ कि अगर आप मेरे चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, लाइक कर लीजिएगा और बेल आइकन को भी प्रेस कर लेना ताकि जो आने वाली मेरी वीडियोस होंगी उनका नोटिफिकेशन आपको मिलता रहेगा। तो चलिए गाइज़ वीडियो शुरू करते हैं। तो, तो चलिए गाइज़ नंबर वन टिप्स जो है हम शुरू करते हैं। तो नंबर वन पे मैं यहाँ पे बताऊंगी गाइज़, हमारे घर में लहसुन तो होता ही है, हम सब लोग लहसुन यूज करते हैं। तो हमें क्या करना है कि एक लहसुन की कली लेना है या फिर अपने फेस पे जो तिल हैं उनके अकॉर्डिंग आपको लहसुन लेना है और उनका पेस्ट बना लेना है आपको, और उस पेस्ट को अपने फेस पे लगा लेना है। गाइज़ मैं आपको बता दूं कि वो जो पेस्ट है पूरे फेस पे आपको नहीं लगाना है, जहाँ पे आपको तिल है सिर्फ वहीं पे कॉटन उसमें डिप करना है उसके पेस्ट में, और जहाँ पे आपको तिल है और तिल वाली जगह पे, जैसे अभी मेरे यहाँ पे तिल है तो इस जगह पे उसको, उसका जो रस है उसे यहाँ पे लगा लेना है और ये चीज़ चार से पाँच बार तक करनी है। और हो सके तो इसे रात को लगा के भी सो जाए। उस कॉटन को एक टेप की हेल्प से यहाँ पे लगा लीजिएगा जहाँ पे भी आपके तिल है, और फिर ऐसे ही सो जाएँ। गाइस ये चीज़ आपको जब तक करनी है जब तक आपको तिल वाली जगह पे पपड़ी ना पड़ जाए। तो ये तो था मेरा नंबर वन टिप्स। ऐसे करते करते जब आपकी पपड़ी पड़ जाएगी तो वो तिल भी आपका आसानी से हट जाएगा। तो गाइज़ ये तो था मेरा नंबर वन टिप्स। तो चलिए अब चलते हैं दूसरी टिप्स की तरफ। गाइज़ अभी जो हमारा दूसरा टिप्स है वो ये है कि सिरका भी हमारे तिल या मसे को हटाने में बहुत अच्छा काम करता है। अब देखना ये है कि इसे इस्तेमाल कैसे करना है। इसे इस्तेमाल करना बहुत ज़्यादा टिपिकल नहीं है, बहुत इजी है इसे इस्तेमाल करना। गाइज़ आपको सिरका लेना है और उसमें एक कॉटन बॉल को डिप करना है और उसे अपने सेम उसी प्रोसीजर से आपको अपने तिल वाली जगह पे बार-बार लगाना है जब तक कि आपके तिल वाली जगह पे पपड़ी ना पड़ जाए। और ये हो सके तो ये भी आप रात में करके सो सकते हैं। गाइज़ ध्यान रखना है ये तीन टिप्स मैं आपको बताऊँगी, इनमें से आपको एक फॉलो करना है, तीनों एक साथ फॉलो नहीं करने हैं और गारंटी से आपका जो तिल है या मसा है वो धीरे धीरे करके दो चार दिन में ख़त्म हो जाएगा। तो गाइज़ ये तो था मेरा नंबर दो। तो चलिए अब चलते हैं टिप्स नंबर थ्री की तरफ। तो गाइज़ हम सबके घर में धनिया पुदीना तो होता ही है, तो वो भी हमारे तिल को हटाने में या मसे को हटाने में बहुत अच्छा काम करता है, बट हमें पता नहीं होता है। तो गाइज़ अगर आपके घर में हरा धनिया है और हरा पुदीना है, गाइज़ आज की डेट में सर्दियाँ चल रही हैं, इस सीज़न में हरा धनिया बहुत इजीली हर घर में मिल जाता है और पुदीना भी बहुत इजीली मिल जाता है। हो सकता है कहीं कहीं पुदीना लेने में थोड़ी सी प्रॉब्लम होती हो, बट आपको इन दोनों का एक पेस्ट बना लेना है, हरा धनिया और हरा पुदीना, इन दोनों का पेस्ट बना लेना है और इसका जो रस है वो हमें एक निकाल के रखना है एक कंटेनर में। और फिर वही सेम प्रोसीजर हमें करना है, एक कॉटन बॉल लेना है, डिप करना है, सेम हमें अपने तिल वाली जगह पे उसे ऐसे ही लगा लेना है। गाइज़ ये हमें जब तक करना है जब तक हमारे तिल वाली जगह पे पपड़ी ना पड़ जाए। गाइज़ मैं आपको बता दूँ, ये कोई भी एक प्रोसीजर आपको करना है और करने के बाद में हो सकता है वो तिल तो हट जाएगा, बट आपकी जो स्किन है वहाँ की थोड़ी सी डार्क हो जाएगी। तो गाइज़ आपको घबराने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है, वो स्किन धीरे धीरे करके उस पे से भी एक परत हटेगी आपकी स्किन पे से, यानी कि एक लेयर हटेगी और वो जो आपकी स्किन है नेचुरल स्किन कलर में मिल जाएगी। ऐसे ही करके आपके जो तिल हैं वो रिमूव हो जाएंगे। सो गाइज़ ये तो थे मेरे आज के तीन टिप्स। I hope आपको पसंद आए होंगे। जो लोग मेरे को रिक्वेस्ट कर रहे थे वो ये फॉलो करके ज़रूर से देखें, उनके जो तिल हैं वो बहुत आसानी से हट जाएंगे। सो गाइज़ ये है आज का मेरा एक छोटा सा वीडियो। I hope आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया है तो मिलती हूँ एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर, ध्यान रखिए।